Good morning everyone, LODHAJI CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, Daily Top GK series के अंतर्गत हम कुछ महत्वपूर्ण टॉपिकों पर चर्चा करेंगे जो कि निश्चित रूप से आपके एग्जाम के लिए तो महत्वपूर्ण होंगे ही, साथ ही साथ आपके ज्ञान कोश में भी वृद्धि करने में सब महत्वपूर्ण होंगे। आइए दोस्तों शुरू करते हैं सेशन अपना आज का, जो कि बहुत ही कम समय में और मैक्सिमम टॉपिकों को हम कवर करने का प्रयास करेंगे। आइए दोस्तों लेते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न अर्थात कि पहला टॉपिक बात करेंगे दोस्तों। सबसे पहला प्रश्न है हमारा कि पृथ्वी से तारों की दूरी को आसानी से निम्न में से किस इकाई में व्यक्त कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ प्रश्न है आपका कि पृथ्वी से अगर हमें तारों की दूरी को मापना हो तो हमें किस इकाई का इस्तेमाल करना होगा। ऑप्शन है आपके पास, option A kilometre, B metre, C प्रकाश वर्ष या डी अंगस्ट्राम इकाई। दोस्तों क्या हम प्रकाश, अगर हमें तारों की दूरी नापनी है, तारों की दूरी अगर हमें नापनी है दोस्तों, तो क्या हम उसे किस इकाई से, निम्न में से किन इकाइयों का उसका प्रयोग करना होगा? तो किलोमीटर, मीटर, प्रकाश वर्ष या अंगस्ट्राम इकाई। I think कि आप लोगों में से मैक्सिमम स्टूडेंट्स को जानते भी होंगे, लेकिन किस प्रकार से इसको मापा जाता है दोस्तों, थोड़ा सा इस पर हम थोड़ा सा फोकस करेंगे। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पिक में, एक पिक्चर में देख पा रहे हैं कि पृथ्वी से अगर हमें किसी तारे की या ग्रह की दूरी मापनी हो तो हम किसी इंची टेप का इस्तेमाल करके नहीं नाप सकते उसको, बल्कि हमें उसके लिए एक बड़ी इकाई की आवश्यकता होती है जो कि प्रकाश वर्ष होता है, प्रकाश वर्ष, ठीक है ना, जिसे अंग्रेजी में लाइट ईयर कहा जाता है। तो दोस्तों क्या होता है ये प्रकाश वर्ष, आइए थोड़ा सा इसके बारे में भी हम जान लेते हैं। प्रकाश वर्ष दूरी मापने की एक बड़ी इकाई है, यह एक वर्ष में प्रकाश द्वारा चली गई दूरी के बराबर होती है। दोस्तों एक पूरे वर्ष में प्रकाश के दूर, प्रकाश के द्वारा जितनी, सूर्य से निकलने वाले प्रकाश के द्वारा जितनी दूरी तय की जाती है उसे ही हम प्रकाश वर्ष की एक इकाई कहते हैं। यहाँ पर याद रखने लायक दोस्तों हमारे लिए एक फैक्ट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रकाश वर्ष का मान क्या होता है? तो प्रकाश वर्ष का मान है दोस्तों नौ दशमलव चार छह एक इंटू वन जीरो टू किलोमीटर। इससे पृथ्वी से तारों की दूरी को बड़ी ही आसानी से नापा जा सकता है, जो कि आज विज्ञान में इसी का प्रयोग किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, भोजन पकाने में कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? दोस्तों बड़ा ही एक रोचक प्रश्न है जो कि आप में से कई सारे स्टूडेंट्स को पता नहीं होगा। दोस्तों भोजन पकाने में जब हम भोजन, पका हुआ भोजन, बेसिकली सभी पका हुआ भोजन ही ग्रहण करते हैं सभी ना, लेकिन भोजन पकाने पर ऐसा कौन सा विटामिन होता है जो समाप्त हो जाता है? दोस्तों ऑप्शन दिए गए हैं vitamin A, vitamin B, vitamin C और विटामिन डी। तो दोस्तों मैं आपको यहां पर बता दूं बता दूं कि विटामिन जो विटामिन सी होता है, विटामिन जो सी होता है दोस्तों, ये इन बाकी के विटामिन से अधिक संवेदनशील होता है। विटामिन ए, बी और डी से अधिक संवेदनशील होता है, अर्थात कि हमारे भोजन में ये चारों प्रकार के विटामिन पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं, लेकिन जैसे ही हम भोजन को पकाते हैं, पक, भोजन को हल्का सा गर्म होने पर ही विटामिन सी नष्ट हो जाता है। बाकी के विटामिन जो है दोस्तों बी, ए, बी और डी विटामिन, ये भी अगर हम भोजन को अत्यधिक आंच पर पकाते हैं, है ना, अत्यधिक पकाते हैं तो इन ये विटामिन भी समाप्त हो जाते हैं। अर्थात कि कच्चे भोजन में विटामिन भरपूर मात्रा में मिलते हैं, लेकिन भोजन को पकाने पर विटामिन नष्ट हो जाते हैं। क्लियर है दोस्तों? एक बार इसकी डिस्क्रिप्शन को भी पढ़ लीजिए जिससे कि आपका मैटर ही क्लियर होता चले। दोस्तों मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता दूं अभी कि इसका जो डिस्क पीडीएफ है, इसका जो नोट्स है पीडीएफ मैं आप डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप इसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो हमारी क्लासेस है ये डेली बेसिस पर होगी, डेली मॉर्निंग में मॉर्निंग में छह बजे मिलेगी दोस्तों। चूंकि आज से हम इस सेशन की शुरुआत कर रहे हैं इसलिए थोड़ा सा लेट है, लेकिन कल से डेली छह बजे मॉर्निंग में छह बजे आपको पर डे ये क्लासेस मिलेगी, जो कि पांच से सात मिनट के अंदर कंप्लीट हो जाएगी। सामान्य भोजन पकाने पर विटामिन सी जल्दी ही नष्ट हो जाता है। अधिक ताप पर भोजन पकाने पर हर विटामिन अर्थात कि ए, बी और डी भी नष्ट हो जाता है। विटामिन सी अधिक संवेदनशील होता है, इस कारण से नष्ट हो जाता है। अगला प्रश्न लेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा, यदि पृथ्वी पर कोई वायुमंडल ना हो तब आकाश का रंग कैसे दिखेगा? जैसा कि दोस्तों बेसिकली अभी आप सभी जानते होंगे कि ये जो हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी दोस्तों, पृथ्वी के चारों ओर तीन परतों में हमारे यहाँ वायुमंडल पाया जाता है, तीन परतों में वायुमंडल पाया जाता है, है ना। इससे आप सभी भली भांति परिचित हैं, ठीक है ना। और इन तीन परतों के इस वायुमंडल के कारण ही, इस तीन परतों का जो वायुमंडल है दोस्तों, इस वायुमंडल के कारण ही आकाश का रंग हमें नीला दिखाई देता है। कैसा दिखाई देता है दोस्तों? नीला दिखाई देता है, नीला दिखाई देता है। अब अगर बात करें कि अगर पृथ्वी का ये वायुमंडल ना हो, इस वायुमंडल को हटा दिया जाए तो आकाश का रंग हमें कैसा दिखेगा? ये नीले की अपेक्षा कैसा दिखेगा? ऑप्शन है आपके सामने गहरा नीला, ऑप्शन बी काला, ऑप्शन सी लाल, ऑप्शन डी सफेद। तो दोस्तों यहां पर ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। अर्थात कि अगर हमारे पृथ्वी पर वायुमंडल नहीं होगा तो हमें आकाश का रंग काला नजर आएगा। क्यों आएगा दोस्तों, इसका रीजन क्या है, जरा इस पर भी एक चर्चा कर लेते हैं।
दोस्तों क्या होता है, जब सूर्य से किरणें निकलती है, सूर्य से जब किरणें निकलती है तो ये सूर्य से किरणें निकलती है, ये हमारी पृथ्वी, पृथ्वी के ऊपर मान लेते हैं ये वायुमंडल। सूर्य से जो किरणें आती है, ये किरणें दोस्तों वायुमंडल में प्रवेश करने के बाद में, चूंकि वायुमंडल में अनंत असंख्य धूल कण विद्यमान होते हैं, धूल के कण विद्यमान होते हैं, जैसे कि आप बड़े फॉर्मेट में यहां पर देख सकते हैं। ये किरण आई सूर्य की, धूल कण से टकराती है और धूल कण से टकरा करके इसका प्रकीर्णन कर देती है, किरण का प्रकीर्णन कर देती है। तो इस प्रकार से असंख्य धूल कण होने के कारण जब विभिन्न किरणें इन धूल कणों से टकराती है तो कुछ इस प्रकार से की आकृति बन जाती है, अर्थात कि विभिन्न किरणें आपस में टकराने लगती है। और इस आपस में टकराव के कारण ही, अर्थात प्रकाश का प्रकीर्णन होने के कारण ही हमें आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। क्लियर है दोस्तों? यदि पृथ्वी पर कोई वायुमंडल, देखिए यहां पर इसको भी आप एक बार पढ़ लीजिएगा, यदि पृथ्वी पर कोई वायुमंडल नहीं होगा जिसमें उपस्थित धूल के कण भी नहीं होंगे तो आसमान का रंग काला दिखाई देने लगेगा, काला दिखाई देने लगेगा। चूंकि सूर्य से आने वाली किरणें धूल के कणों से टकराकर प्रकाश का प्रकीर्णन करती है, जिससे आसमान नीला दिखाई देता है। अतः पृथ्वी पर वायुमंडल नहीं होने से प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होएगा, नहीं हो पाएगा, और जब प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं हो पाएगा तो हमें आकाश कुछ इस प्रकार से ब्लैक नजर आएगा। क्लियर है? इसलिए यहां का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, काला। अगला प्रश्न है, मधुमेह के क्या लक्षण है? मधुमेह अर्थात दोस्तों जो एक सामान्य बीमारी के रूप में आज जानी जाती है, मधुमेह अर्थात की जो शुगर बीमारी होती है उसके बारे में, तो उसके लक्षण क्या है दोस्तों? ऑप्शन है आपके पास में ए कम पेशाब का आना, बी भूख हास और थकान का आन होना, सी पेशाब ना आना, या फिर बार बार पेशाब आना या असामान्य प्यास। दोस्तों थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लीजिए क्योंकि ये एक सामान्य सी बीमारी आजकल हर किसी में पाई जाती है। मधुमेह का जो लक्षण होते हैं, मधुमेह की जो डिसीज होती है, जो बीमारी होती है दोस्तों, ये किसी हमारे शरीर की एक आंतरिक अंग को डिस्टर्ब करने से नहीं होती, बल्कि इसके कारण शरीर के विभिन्न अंग प्रभावित होते हैं। जैसे अगर हम शुरुआत करें मस्तिष्क की, तो दोस्तों हमारे मस्तिष्क में सबसे पहले इसकी प्रॉब्लम होती है, जिसके कारण से हमेशा सर में पेन अर्थात सर में दर्द बना रहता है। इसके अलावा इसका असर हमारी आंखों में भी होता है, आंखों में भी दिखाई देता है, जिसके कारण से हल्का धुंधला दिखाई देने लगता है। इसके अलावा दोस्तों जब हम सांस लेते हैं तो सांस लेने में तो हमें प्रॉब्लम होती ही है, साथ ही साथ उस सांस में एक अजीब सी गंध आने लगती है, सांस लेने में अजीब सी गंध आने लगती है। इसके अलावा दोस्तों, इसके अलावा पेट में भी कई प्रकार की प्रॉब्लम होती है, जैसे कि उल्टी का आना, पेट में दर्द होना, जलन होना, ठीक है। इसके अलावा मूत्राशय में भी प्रॉब्लम होती है, जिसके कारण से बार-बार पेशाब का आना बना रहता है। तो इस प्रकार से अगर देखा जाए तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, बार-बार पेशाब का आना और असामान्य प्यास का लगना।
दोस्तों ऑप्शन ए कम पेशाब लगना ये अपने आप गलत हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मधुमेह के कारण पेशाब बार बार आती है और प्यास भी असामान्य रूप से और अधिक प्यास लगती है। नेक्स्ट है इसमें देखिए ऑप्शन बी को देखिए, भूख हास अर्थात की भूख का कम लगना या थकान हो जाना। तो थकान होना इसका बिल्कुल जो है इसका लक्षण है, लेकिन भूख हास अर्थात भूख कम लगना ये गलत है दोस्तों, क्योंकि भूख अधिक लगती है। जब भी मधुमेह का कोई मरीज होता है तो उसको भूख बार बार लगती है, पेशाब का ना आना, पेशाब तो यहाँ बार बार आना ही जो है मधुमेह का प्रमुख लक्षण होता है। इसकी डिस्क्रिप्शन भी लिखी गई है जिसमें कुछ लक्षण बताए गए हैं, सात विशेष प्रकार के लक्षण जिन्हें आप पढ़ेंगे। अत्यधिक प्यास लगना, बार बार पेशाब का आना, भूख लगना, थकान, धुंधला दिखाई देना, पसीना आना, नींद आना और वजन घटना और सिर दर्द बने रहना, ये प्रमुख मधुमेह के लक्षण होते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, मानव शरीर में सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा है? दोस्तों मानव जैसे कि हमारी ह्यूमन बॉडी जो है, हमारी जो बॉडी है, इसमें अंदर आंतरिक रूप से अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? कुछ स्टूडेंट इसको लेकर के कंफ्यूज होंगे, हर कोई स्टूडेंट जो है भी कमेंट करके और मुझे बड़ी आंत का बोलेंगे दोस्तों, लेकिन वो गलत है, बड़ी आंत इसमें नहीं है, याद रखिएगा। पहला ऑप्शन ये है बड़ी आंत, है ना, बड़ी आंत सबसे बड़ा अंग नहीं है। इसके अलावा ऑप्शन बी में दिया गया है किडनी, सी में दिया गया है हार्ट मतलब हृदय, और डी में दिया गया है यकृत अर्थात लीवर। दोस्तों यहां पर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा लीवर, ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा लीवर, यकृत। आइए थोड़ी सी इसकी हम व्याख्या को भी देख लेते हैं जिससे हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाए। मेरे प्यारे दोस्तों, मानव शरीर में जो सबसे बड़ा आंतरिक अंग होता है वो होता है हमारा लीवर। लीवर जो है ये शरीर में होने वाले उत्सर्जन की क्रिया में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये हमारे रक्त में अर्थात ब्लड में जो अमीनो अम्ल होता है, जो हमारे ब्लड में अर्थात हमारे रुधिर में जो अमीनो अम्ल होता है उसे अपनी एक प्रक्रिया के द्वारा ऑक्सीडेटिव डीएमिनेशन प्रक्रिया होती है, इसकी इस प्रक्रिया के द्वारा यह अमोनिया और पायरुविक अम्ल में बदल देती है। किसको? अमीनो अम्ल को, जो कि अमीनो अम्ल से ये कम हानिकारक होते हैं, अमोनिया और पायरुविक अम्ल दोनों के अलग-अलग कार्य होते हैं दोस्तों। यहां पर पायरुविक अम्ल की अगर बात करें तो पायरुविक अम्ल ऑक्सीकरण के द्वारा ऊर्जा प्रदान करता है, जबकि अमोनिया यकृत की कोशिकाएं, कोशिकाएं अमोनिया को दोस्तों, अमोनिया को भी, अमोनिया को यकृत की जो कोशिकाएं होती है अर्थात हमारी लीवर की जो कोशिकाएं होती है वे उसको यूरिया में बदल देती है, जो कि यूरिया अमोनिया से कम हानिकारक होता है, जिसे वृक्क द्वारा रुधिर से अलग कर दिया जाता है। अर्थात वृक्क जो होता है हमारा विशेष मूत्राशय के पास में होता है, वो इसे ब्लड से अलग करके और मूत्र मार्ग के द्वारा इसे बाहर कर देता है। क्लियर है? यकृत कोलेस्ट्रॉल के अलावा आंत से अवशोषित स्केटोल और एंडोल को भी कम हानिकारक पदार्थों में परिवर्तित करके रक्त परिवहन में मिला देता है।
क्लियर है, जो वृक्क द्वारा रुधिर से अलग कर दिए जाते हैं। इस प्रकार दोस्तों हमारा आज का ये टॉपिक होता है कंप्लीट। पांच विशेष टॉपिकों पर हमने डिस्कस किया दोस्तों। उम्मीद करता हूं सेशन शॉर्ट टाइम में, छोटा सेशन लेकिन बहुत नॉलेजेबल रहा होगा आप लोगों के लिए। क्लास पसंद भी आई होगी दोस्तों। अगर आपका सपोर्ट रहा तो इस सेशन को हम निरंतर कंटिन्यू कर देंगे। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में दोस्तों। Thank you.